नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है doctor Mahipal Singh Rathore. Modern Indian history की लेक्चर सीरीज में आज लेक्चर नंबर 43 में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Revolutionary Nationalism के दूसरे भाग को। तो आपको अगर याद हो, हमने लेक्चर नंबर 33 में Revolutionary Nationalism Part 1 पढ़ा था। तो उसमें हमने अनुशीलन समिति, युगांतर जैसे ग्रुप्स के बारे में पढ़ा था। आपको याद हो तो हमने गदर कॉन्स्पिरेसी के बारे में पढ़ा था। तो वो सब कुछ हो रहा था 1905 और 1920 के बीच में। तो 1920 तक जो भी हुआ था वो पार्ट वन कहा जाता है या फेज वन कहा जाता है Revolutionary Nationalism का। और अब जो 1920 के बाद होगा ये फेज टू है, तो इसीलिए इसको हम पार्ट टू में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर Bhagat Singh आएंगे, चंद्रशेखर आज़ाद आएंगे, इस तरह के बहुत सारे हिस्टोरिकल फिगर्स जिनके नाम आपने अक्सर सुने होंगे, इनके बारे में हम आज जानने वाले हैं। आगे बढ़े उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर लीजिए ताकि मेरी अपकमिंग प्लस कोर्स या Special Classes की अपडेट्स आपको प्राप्त होती रहें। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। Unacademy प्लेटफॉर्म पर देश के बेस्ट टीचर्स लाइव पढ़ाते हैं और यहाँ पर बहुत सारी फ्री क्लासेस होती हैं जिनको हम Special Classes कहते हैं। इन Special Classes को आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए। आज शाम को पाँच बजे मेरी स्पेशल क्लास होने वाली है on women in India's freedom struggle. Bharat के स्वतंत्रता संग्राम में महिलाओं का क्या रोल रहा था, तो ये टॉपिक modern history से ही जुड़ा हुआ है, तो प्लीज़ इस क्लास को ज़रूर अटेंड करें। और सात बजे जो क्लास होगी उसमें विमेंस मूवमेंट के बारे में हम जानेंगे। तो ये थोड़े सा डिफरेंट है, ठीक है। यहाँ पर हम इंपॉर्टेंट महिलाओं के बारे में जानेंगे जो फ्रीडम मूवमेंट में शामिल थी, लीड कर रही थी, और ओवरऑल महिलाओं का क्या रोल था। और यहाँ पर महिलाओं के अधिकार का जो पूरा मूवमेंट है जो पैरेलली चल रहा था, this is more of a political and social movement. यहाँ पर आज़ादी से ज़्यादा महिलाओं के राइट्स के बारे में बात होगी। तो ये मूवमेंट किस तरह से चला था इसको हम जानेंगे शाम को सात बजे। दोनों क्लासेस के लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन या पिन कमेंट दोनों में ही मिल जाएंगे, इनको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। ये क्लासेस लाइव होने वाली हैं आज शाम। और Unacademy का जो कॉम्बो ऑफर है वो 28 अगस्त तक अभी वैलिड है, फाइव इन वन ऑफर है। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी मैं आपको दूंगा लेक्चर के अंत में। अब फेज़ वन में हमने जिन क्रांतिकारियों के बारे में पढ़ा था 1920 तक, मेनली वर्ल्ड वॉर वन के दौरान जो काम कर रहे थे या फिर स्वदेशी आंदोलन के बाद जो काम कर रहे थे, अनुशीलन समिति, युगांतर, ये सभी जो ग्रुप्स हैं इनके लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया था। वर्ल्ड वॉर वन के समय बहुत स्ट्रिक्ट कानून लाए गए थे। आपको याद हो तो रॉलेट एक्ट का लाने का भी एक रीजन यही था, Revolutionary Nationalism बढ़ता जा रहा था। तो अंग्रेजी सरकार ने सख्त कानूनों की मदद से या तो सारे नेताओं को जेल में डाल दिया जो इन ग्रुप्स को लीड कर रहे थे, या फिर वो देश छोड़कर चले गए जेल से बचने के लिए। तो कुल मिलाकर जो पूरी लीडरशिप है वो खत्म हो जाती है, तो ये मूवमेंट भी एक तरह से समाप्त हो जाता है। लेकिन 1920 में जब मोंटेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स पास हुए तो सरकार ने थोड़ा सा बड़ा दिल करते हुए एक पॉलिटिकल सेटलमेंट के तहत जनरल एमनेस्टी दे दी। एमनेस्टी का मतलब है कि माफी दे दी गई कि ठीक है, आपने जो भी जुर्म किया था अब आपको जेल से छोड़ा जा रहा है। तो अगर किसी को आजीवन कारावास की सजा भी मिली थी तो उसको दो तीन साल में यहाँ पर 1920 में छोड़ दिया जाता है। सरकार का मकसद ये था कि देश में हारमोनियस एटमॉस्फेयर बना रहे, यानी कि सद्भावना और शांति का माहौल बना रहे, और अब ये जो नेता हैं ये फिर से बाहर आकर रेवोल्यूशनरी टेररिज्म करना शुरू ना कर दें। याद रखना कि अंग्रेजी सरकार इनको टेररिस्ट कहा करती थी, आतंकवादी कहती थी, लेकिन हमारे लिए तो ये राष्ट्रीय हीरो हैं, तो हम इन्हें रेवोल्यूशनरी नेशनलिस्ट कहते हैं। जैसे ही इन नेताओं को जेल से छोड़ा जाता है, उसी समय नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च किया था गांधी जी ने और कांग्रेस ने, और गांधी जी और सी आर दास जैसे नेताओं के कहने पर इन रेवोल्यूशनरी नेताओं ने भी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को ज्वाइन कर लिया और इन्होंने अपनी जो पुरानी गतिविधियां हैं उनको साइड में कर दिया। इन्होंने कहा ठीक है, अब हम हिंसा का सहारा नहीं लेंगे। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट एक अच्छा मूवमेंट लगा सभी को, उस समय बहुत उम्मीद थी कि देश आज़ाद हो जाएगा दो तीन साल के अंदर, तो इस मूवमेंट से ये सभी नेता जुड़ जाते हैं। लेकिन चौरी चौरा की घटना के बाद जब गांधी जी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को तुरंत स्थगित कर देते हैं तो इससे रेवोल्यूशनरीज काफी निराश हो गए। इनफैक्ट ये इतने निराश थे कि इन्होंने कई जगह तो ओपनली गांधी जी के खिलाफ बातें लिखी अखबारों में, कहा कि आपके तरीके गलत हैं, आप इस तरह से अकेले फैसला नहीं ले सकते, एक घटना पूरे देश का भविष्य तय नहीं कर सकती। तो जो जवान पीढ़ी थी और रेवोल्यूशनरी नेता थे वो गांधी जी की और कांग्रेस की लीडरशिप से यहाँ पर बिल्कुल भी खुश नहीं थे। हमने पिछले लेक्चर्स में ये भी पढ़ा था कि कई पॉलिटिकल लीडर्स भविष्य की राह पर अलग अलग ओपिनियंस रखते थे, इसीलिए कांग्रेस के अंदर दो धड़े बन गए थे, नो चेंजर और प्रो चेंजर। लेकिन ये क्रांतिकारी नेता प्रो चेंजर से भी खुश नहीं थे, इनको लगता था कि पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स से भी कुछ नहीं होने वाला है, तो ना तो ये नो चेंजर से खुश थे ना प्रो चेंजर से। तो कई सारे नेताओं ने, जैसे कि राम प्रसाद बिस्मिल जो एक्टिवली कांग्रेस के सदस्य थे उस समय, इन्होंने पार्टी छोड़कर अपना खुद का एक संगठन बनाने की ठानी और इन्हीं नेताओं के इकट्ठा होने से HRA की फॉर्मेशन होती है। तो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन जो 1924 में बना था, उसके बनने का सिलसिला धीरे धीरे शुरू होता है। 1922 में जो गया सेशन था कांग्रेस का, वहां पे बिस्मिल जैसे नेता कांग्रेस से नाराज हो जाते हैं, वो छोड़ देते हैं कांग्रेस, और फिर कई नेता जो पुराने रेवोल्यूशनरी एक्टिविस्ट थे वो सब इकट्ठा होते हैं और कई नए नेता भी इनसे जुड़ते हैं। तो जोगेश चंद्र चैटर्जी, सूर्या सेन, जतिन दास, चंद्रशेखर आजाद, Bhagat Singh, सुखदेव, शिव वर्मा, भगवती चरण वोरा, जयदेव कपूर, ये सब इकट्ठा होकर धीरे धीरे एक संगठन बनाते हैं जिसका नाम रखा जाता है HRA. अब इसी समय आप देखो कि दुनिया में दो इंपॉर्टेंट चीजें हुई थी। पहला रशियन रेवोल्यूशन। तो रशियन रेवोल्यूशन जिसमें एक मार्क्सवादी पार्टी ने जार की सत्ता को उखाड़ फेंका था और अपना शासन वहां पर स्थापित कर दिया था। तो रशियन रेवोल्यूशन से कई नौजवान बहुत इंप्रेस थे और उनको लगता था कि इस तरह का रेवोल्यूशन, इस तरह की क्रांति भारत में भी आनी चाहिए। और जो कम्युनिज्म वाले आइडियाज थे, जो क्लास स्ट्रगल के आइडियाज थे, वो तो नाइनटीन सेंचुरी से चल ही रहे थे पूरी दुनिया में। तो ट्रेड यूनियन भी अब बनने लग गए थे देश में, और ट्रेड यूनियनिज्म के कारण जो सोशलिज्म के आइडियाज हैं वो धीरे धीरे भारत में आते हैं। तो सोशलिज्म, मार्क्सिज्म, कम्युनिज्म, ये सारे आइडियाज 1920 के बाद में भारत में तेजी से आते हैं और इन रेवोल्यूशनरी नेताओं को काफी इंपैक्ट करते हैं। इनफैक्ट ना केवल इन क्रांतिकारी नेताओं को बल्कि कांग्रेस की भी लीडरशिप जो थी, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, ये भी पूरी तरह से सोशलिज्म और कम्युनिज्म के आइडियाज से इंप्रेस थे। इनफैक्ट ये दोनों ही नेता सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू, ये कांग्रेस के अंदर लेफ्ट विंग लीडर्स कहे जाते थे। Yes, both of them were considered to be extreme left wing leaders. 1920s की बातें बता रहा हूं मैं ये।
तो अब इसी समय कुछ किताबें भी हैं जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविस्ट को इम्प्रेस करती हैं, जैसे सचिन सान्याल जो कि पुराने नेता थे, फेज़ वन के नेता थे, इन्होंने किताब लिखी थी बंदी जीवन। और ये किताबें जो है गवर्नमेंट बैन कर देती थी इनके छपते ही, लेकिन इनके बैन से और ज़्यादा इनकी ख्याति फैल जाती थी। बिल्कुल आज के ज़माने की तरह ही है, सरकार जो चीज़ बैन करती है लोग उसी को जाकर ढूंढते हैं सबसे पहले इंटरनेट पर। तो बंदी जीवन और पाथेर दाबी जैसी किताबें जो शरद चंद्र चट्टोपाध्याय ने लिखी थी, इनको बैन कर दिया गया, लेकिन फिर भी इनको लोग पढ़ते थे और ये रेवोल्यूशनरी टेररिज्म करने वाले लोगों के लिए एक आदर्श किताब बन गई। अब देखो, जहां पर मैंने टेररिज्म शब्द लिखा है ये किताबों से ही मैंने लिया है, मैं इनको आतंकवादी नहीं मानता हूं, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। आपको हो सकता है UPSC में इस बारे में क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो थोड़ा सा अपना दिल और दिमाग खोल के पढ़ना, ठीक है। तो रेवोल्यूशनरी एक्टिविस्ट, रेवोल्यूशनरी टेररिज्म, और हाँ एक शब्द मेरे मुंह से शायद निकल रहा होगा कि नेता, तो ये नेता नहीं थे in the true sense, these were activist. आप इनको ये कह सकते हो कि ये क्रांतिकारी थे। अब नेता इसलिए निकल रहा है क्योंकि देखो ज्यादातर जो हम पढ़ते हैं वो सब नेताओं के बारे में ही पढ़ा पढ़ते हैं नेशनल मूवमेंट में, तो हो सकता है कि बार बार मेरे मुंह से निकल जाए कि Bhagat Singh एक नेता है, जबकि is not a political leader, मतलब लीडर हैं लेकिन पॉलिटिकल लीडर नहीं है, डिफरेंस समझ लेना, बस इतना सा कहना चाह रहा हूं। अब इसी समय लोगों में एक ये चेतना भी जागृत हो गई थी कि किस प्रकार से ब्रिटिश रूल, ब्रिटिश साम्राज्यवाद भारत की अमीरी को यहां से निकालकर इंग्लैंड में ट्रांसफर कर रहा है, तो यहां से ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा है। याद है ना, ये सब हमने पढ़ा था इकोनॉमिक पॉलिसी वाले लेक्चर के अंदर, लेक्चर नंबर 18 में। तो ये इकोनॉमिक ड्रेन जो है ये भारत को पूरी तरह से निचोड़ रहा है और इसीलिए सोशलिज्म के आइडियाज बहुत तेजी से फैलते हैं। तो सोशलिज्म और मार्क्सिज्म के आइडिया पूरी तरह से साम्राज्यवाद के खिलाफ थे, they were anti colonial ideas. तो ये आइडियाज भी इन नेताओं, इन लीडर्स को बहुत इंपैक्ट करते हैं, इनकी सोच, विचार और इनके जो क्रांतिकारी तरीके हैं उन पर इसका बहुत इंपैक्ट देखने को आपको मिलेगा। अब देखो ये जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज हैं इनको हम दो भाग में विभाजित कर सकते हैं ज्योग्राफिकली। तो एक संगठन था जो पंजाब, यूपी, बिहार में था, इसमें मेनली HRA संगठन है, आगे चलकर इसका नाम hsra हो गया था। तो ये HRA वाला जो एरिया ये पंजाब, बिहार और यूपी का था, क्योंकि इसके ज़्यादातर नेता इसी नॉर्थ इंडिया बेल्ट के थे। और दूसरी ओर बंगाल में जो अनुशीलन समिति या फिर युगांतर ग्रुप के जो नेता थे वो फिर से इकट्ठा हो रहे थे, और इस बार यहाँ पर उनको लीड करने वाले ओवरग्राउंड सुभाष चंद्र बोस जैसे नेता भी थे, लेकिन कुछ और भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं, उनके नाम मैं आपको बता दूंगा। फिर यहाँ पर आएगी चितगोंग आर्मरी रेड, ये सब बंगाल में चल रहा था। तो बंगाल में कोई बहुत बड़ा संगठन नहीं है, लेकिन कई सारी इंपॉर्टेंट घटनाएं यहाँ पर फेज टू में बंगाल में भी होती है। तो उस समय भी ऐसा ही था, आपको याद हो फेज वन में भी कुछ ऐसा ही डिवीजन था पंजाब और बंगाल का। इस बार महाराष्ट्र नहीं है, ठीक है, महाराष्ट्र नहीं है। जैसा फेज वन में आपको याद हो चापेकर बंधुओं के बारे में हमने डिस्कस किया था, तो वहां पर महाराष्ट्र में भी रेवोल्यूशनरी गतिविधियां थी, लेकिन इस बार महाराष्ट्र में रेवोल्यूशनरी गतिविधियां नहीं है। पंजाब, यूपी, बिहार में सबसे बड़ा संगठन था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन या आर्मी, कई बार एसोसिएशन लिखते थे, कई बार आर्मी लिखते थे, दोनों ही नाम सही है। HRA इसको कहा जाता था।
और ज़्यादातर गतिविधियां यहीं से कोऑर्डिनेट होती थी। HRA का फॉर्मेशन कैसे हुआ, मैंने आपको बताया कि 1922 का जो गया सेशन था कांग्रेस का, उसमें ज़्यादातर रेवोल्यूशनरी लीडर्स ने कांग्रेस पार्टी छोड़ दी। उसके बाद ये धीरे धीरे मिलते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं और डिसाइड करते हैं कि हमें प्रो चेंजर्स के साथ भी नहीं जाना है, क्योंकि पहले ये लोग सोच रहे थे कि देखो हम प्रो चेंजर के साथ जा सकते हैं, लेकिन इन्होंने एक साल बाद डिसाइड किया कि नहीं, प्रो चेंजर्स के साथ भी नहीं जाएंगे, we will form our own organisation. तो अक्टूबर 1924 में फाइनली कानपुर में जाकर HRA की ऑफिशियली स्थापना होती है। बहुत बड़ी मीटिंग रखी गई थी जिसमें कई इंपॉर्टेंट लीडर्स आए थे, राम प्रसाद बिस्मिल, जोगेश चंद्र चैटर्जी, सचिंद्र नाथ सान्याल, इन सब ने मिलकर HRA की स्थापना करी। बाद में चलकर HRA का नाम चेंज कर दिया गया, इसमें सोशलिस्ट शब्द ऐड किया गया था Bhagat Singh के सुझाव पर। तो सोशलिस्ट आइडियाज से बहुत इंप्रेस थे Bhagat Singh, इसीलिए इन्होंने सोशलिस्ट ऐड करने की रिक्वेस्ट करी और बाद में संगठन का नाम HSRA कर दिया गया। HRA के लक्ष्य क्या थे? पहला लक्ष्य था कि भारत के लोगों को अहिंसात्मक तरीकों की फ्यूटिलिटी के बारे में बताना। फ्यूटिलिटी का मतलब है कि ये कितने यूजलेस तरीके हैं जो गांधी जी फॉलो करवा रहे हैं, अहिंसा से कुछ हासिल नहीं होगा, इस बात के प्रति लोगों को जागृत करना, लोगों को अवेकन करना। दूसरा, आर्म्ड रेवोल्यूशन कराना, यानी कि हथियारों से लैस हिंसा के माध्यम से एक क्रांति लेकर आना, रेवोल्यूशन लाना, जैसा रशियन रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन हुए थे, और इस रेवोल्यूशन के माध्यम से, क्रांति के माध्यम से कॉलोनियल सरकार को उखाड़ फेंकना। तो आप देख रहे हो कि इनका टारगेट, इनके एम, इनके कॉन्स्टिट्यूशन में ही ये बातें लिखी गई थी कि हमारा लक्ष्य है एक रेवोल्यूशन लेकर आना, क्रांति लेकर आना। और जो ब्रिटेन को या किसी भी राजा वाले देश को सबसे कम पसंद चीज है वो है क्रांति, क्योंकि आपने देखा फ्रेंच रेवोल्यूशन में क्या हुआ, फ्रेंच डायनेस्टी खत्म। रशियन रेवोल्यूशन में क्या हुआ, रशियन रूलिंग डायनेस्टी खत्म। तो ब्रिटेन तो बिल्कुल क्रांति चाहता ही नहीं था, बड़ी मुश्किल से उन्होंने नाइनटीन सेंचुरी निकाली थी बिना किसी क्रांति के, और इसीलिए जहां पर भी क्रांति शब्द भी उनको दिख जाता था, रेवोल्यूशन शब्द भी दिख गया, वहां पर वो तुरंत क्रैकडाउन करते थे। तो पहला एम, अहिंसा का रास्ता बिल्कुल ही यूजलेस है, ये बताना लोगों को। दूसरा, कॉलोनियल सरकार को उखाड़ फेंकना। और तीसरा, Federal Republic of United States of India स्थापित करना। तो जैसा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, उसी प्रकार से HSRA का या HRA का लक्ष्य था कि भारत को भी एक फेडरल रिपब्लिक के रूप में स्थापित किया जाए, यानी कि यहां पर जो राज्य हैं वो सब इकट्ठा हो, केंद्रीय शक्ति एक नहीं होगी, सभी राज्यों को पावर होंगे, तो फेडरल रिपब्लिक होगा। जैसा आज यूनाइटेड स्टेट्स है, 50 राज्य मिलकर एक देश बनाते हैं, वैसे ही भारत के राज्य मिलकर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ इंडिया बनाएंगे। तो अगर ये पूरी तरह से सक्सेसफुल हो जाते उस समय तो यूएसआई बन जाता, जैसे यूएसए है वैसे ही हमारा आज यूएसआई होता। तो इनका डेमोक्रेसी लाने का भी प्लान था कि बेसिक प्रिंसिपल होगा एडल्ट फ्रेंचाइज, यानी कि जो भी एडल्ट व्यक्ति है उसको वोट का अधिकार मिलेगा। अब यहाँ पर आप थोड़ा सा डिफरेंस देखोगे, जनरली कम्युनिज्म में डेमोक्रेसी नहीं होती, लेकिन एच HRA ने कहा था कि हम डेमोक्रेसी के फेवर में हैं, यानी कि लोगों को वोट देने का अधिकार होना चाहिए। अब सपने तो इनके बहुत बड़े बड़े थे, लेकिन इन सपनों को पूरा करने के लिए इन्हें पैसा चाहिए था, जनता का सपोर्ट चाहिए था, लोग चाहिए थे, और इनके पास अभी इन तीनों में से कुछ भी नहीं था। 1924 में HRA में केवल कुछ दर्जन, दो दर्जन जितने लोग थे, और इतने से काम नहीं होता इतने कम लोगों से। तो सबसे पहले इन्होंने मास कैंपेन शुरू किया, लोगों को अवगत कराया जाए। कैसे? पर्चे बांटे गए, खूब सारे पर्चे छपवाए, खूब पर्चे बांटे गांव-गांव, शहर-शहर में। दूसरा, लोगों को रिक्रूट करना शुरू किया। जो भी क्रांतिकारी युवक था, कॉलेज में बड़ी क्रांति की बातें करता था, उसको इन्होंने रिक्रूट किया, अपने संगठन में शामिल किया और उन्हें बंदूक चलाने की, हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी गई। और तीसरा, ये हथियार आएंगे कहाँ से? तो हथियार लूटने का, हथियार खरीदने का प्लान बनाया गया, और इस सब के लिए चाहिए पैसा। तो पैसा कहाँ से लाएंगे? तो पैसे की बड़ी दिक्कत थी। तो आइडिया आया इन्हें कि एक काम करते हैं, ब्रिटिश सरकार को लूट लेते हैं। तो ब्रिटिश सरकार जो है अपने खजाने को, पैसों को ट्रांसफ़र करती थी ट्रेन के माध्यम से। नॉर्मल था, ट्रेजरी जो होती है, पैसा है रेवेन्यू डिपार्टमेंट का, वो एक से दूसरी जगह ट्रेन के माध्यम से जाया करता था। तो इसी प्रकार की एक ट्रेन लखनऊ के पास से निकलने वाली थी, इनको शेड्यूल पता चल गया उसका कहीं से, और इन्होंने अगस्त 1925 में काकोरी एक्शन किया। अब ये रिसेंटली अभी न्यूज़ में था क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा है कि ये कॉन्स्पिरेसी शब्द नहीं आना चाहिए, काकोरी कॉन्स्पिरेसी ब्रिटिश कहते थे, हम कहेंगे इसे काकोरी एक्शन। तो जो भी कह लो, आपकी मर्जी है जो कह लेना, एग्जाम में जो एग्जामिनर पूछेगा आपसे that will be more relevant for you. तो अंग्रेज इसको कॉन्स्पिरेसी कहते थे। काकोरी एक्शन में किया क्या था इन्होंने, एक्चुअली ये ट्रेन में रॉबरी करी थी, ट्रेन में डकैती करी इन्होंने, और ब्रिटिश ट्रेन थी, इसमें लोग नहीं थे, पैसेंजर ट्रेन नहीं थी, ये मालगाड़ी थी जिसके अंदर ट्रेजरी खजाना ले जाया जा रहा था। तो उस ट्रेन को रोका गया। कहाँ पर? काकोरी स्टेशन। काकोरी स्टेशन कहाँ है? लखनऊ के बिल्कुल पास में, अब तो शहर का ही पार्ट हो गया है, उस समय लखनऊ से जस्ट बाहर जो पहला स्टेशन आता था वो काकोरी था। तो काकोरी गांव में ट्रेन को रोका गया और उसे लूट लिया गया। और यहाँ पर जो HRA के मेंबर्स थे, इन सबके पास बंदूकें थी, और ये बंदूकें काफ़ी एडवांस बंदूक थी, माउजर बंदूक थी इनके पास। उस समय माउजर लेकर आना बहुत बड़ी बात होती थी, तो माउजर गन के माध्यम से इन्होंने इस काकोरी ट्रेन रॉबरी को अंजाम दिया और इसमें ये सक्सेसफुल रहे थे। पैसा इन्हें मिल गया, खजाना इन्हें मिल गया ब्रिटिश सरकार का, काफ़ी सारे पैसे मिले, लेकिन एक प्रॉब्लम हो गई। अब ब्रिटिश सरकार जो है पैसा जाते हुए नहीं देख सकती थी, दुनिया में कोई सरकार नहीं देख सकती पैसा जाते हुए। तो काकोरी रॉबरी के बाद में पुलिस ने लगातार इन पर प्रेशर बनाया, कई लोगों को अरेस्ट कर लिया गया, 17 लोगों को जेल हो गई, 4 को आजीवन कारावास की सज़ा मिली, यानी पकड़े गए। इनमें से ज़्यादातर लोग जो लखनऊ यूपी में थे उन सबको पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, रोशन सिंह और राजेंद्र लहरी जो इंपॉर्टेंट फाउंडिंग मेंबर्स थे HRA के, इनको फांसी की सज़ा दे दी गई। काकोरी कॉन्स्पिरेसी ट्रायल्स चले थे, कुछ महीनों तक कोर्ट में ट्रायल चला और उसके बाद इन्हें फांसी की सज़ा हो गई और 4 लोगों को सजाए मौत, टोटल 17 लोगों को जेल होती है। तो इस प्रकार से काकोरी इनिशियली तो इनके लिए सक्सेस था, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर देखा जाए तो HRA के लिए ये बहुत बड़ा सेटबैक था, क्योंकि इनके ज़्यादातर इंपॉर्टेंट सदस्य पकड़े गए, अरेस्ट हो गए या फिर उन्हें फांसी की सजा हो गई। तो जो टॉप लीडरशिप है वो HRA की वाइप आउट हो जाती है due to this Kakori train robbery. तो इनिशियली सक्सेस है लेकिन लॉन्ग टर्म में सक्सेस नहीं मिल पाई। अब इसके बाद जो सेकंड लेवल की लीडरशिप है, सीनियर लीडर्स जा चुके हैं, तो अब जो सेकंड लेवल की लीडरशिप है they rise to the occasion, वो अब अपने हाथ में कंट्रोल लेते हैं और डिसाइड करते हैं कि हम और ज़्यादा मेहनत करेंगे, HRA को और ऊपर लेके जाएंगे। इस ग्रुप का लीडर कौन था? चंद्रशेखर आज़ाद। तो ये चंद्रशेखर आज़ाद जो हैं, इन्होंने HRA को ऑर्गेनाइज करने का जिम्मा उठाया, रीऑर्गेनाइज करने का जिम्मा उठाया, क्योंकि काकोरी कॉन्स्पिरेसी के बाद, ट्रायल्स के बाद में ये पूरा संगठन तहस नहस हो चुका था। इन्होंने अपने साथ कई जवान लड़कों को जोड़ा, जिनमें विजय कुमार सिन्हा, शिव वर्मा और जयदेव कपूर जैसे लोग शामिल थे जो यूपी से थे, और Bhagat Singh, भगवती चरण वोहरा और सुखदेव जैसे नौजवान जो पंजाब के थे। तो ये इंपॉर्टेंट HRA के मेंबर्स बन जाते हैं अगले तीन चार सालों के लिए। अब अगले तीन साल इन्होंने बहुत सारी चीज़ें करी। सितंबर 1928 में इन्होंने फिरोज शाह कोटला दिल्ली में एक मीटिंग करी और इस मीटिंग में सोशलिज्म को, समाजवाद को अपना ऑफिशियल गोल बनाया और यहीं से HRA के नाम में सोशलिस्ट शब्द जोड़ दिया जाता है। Now it becomes HSRA। और एक नई कलेक्टिव लीडरशिप बनाई। इन्होंने कहा कि ग्रुप को कोई एक व्यक्ति लीड नहीं करेगा कि उसको मार दिया और ग्रुप खत्म, नहीं, कलेक्टिव लीडरशिप है, सब लीड कर रहे हैं ग्रुप को। तो कोई ग्रुप का चेयरमैन या प्रेसिडेंट नहीं है, everybody is part of the group, एक कलेक्टिव लीडरशिप है। ये बातें तय करी जाती है। सोशलिज्म या समाजवाद के नियमों पे चलते हुए इस तरह के निर्णय इन्होंने लिए। अब इसके तुरंत बाद पंजाब में एक ऐसी घटना होती है जिसने देश को हिलाकर रख दिया। लाला लाजपत राय, कांग्रेस के गर्म दल के नेता, जिनकी अब काफी उम्र हो चली है, 1928 में ही इज क्वाइट ओल्ड, तो अब वो गर्म दल के नेता उस तरह से नहीं रहे। इनके जो साथी हैं बाल गंगाधर तिलक, उनकी डेथ हो चुकी है, लेकिन लाला लाजपत राय अभी भी पॉलिटिक्स में थोड़े बहुत एक्टिव थे। जैसे कि साइमन कमीशन के खिलाफ जब विरोध प्रदर्शन चल रहे थे तो उसमें लाला लाजपत राय खुद सड़कों पर उतरे and despite his age he was in the front line, सबसे आगे खड़े होकर विरोध में नारे लगा रहे थे। और पुलिस ने वहां पर लाठीचार्ज कर दिया भीड़ पर, प्रदर्शनकारियों पर, और इस लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है। अब लाला जी को ये जितने भी रेवोल्यूशनरी लीडर हैं ये अपना एक तरह से स्पिरिचुअल गाइड मानते थे, इनको अपना लीडर मानते थे। हालांकि ऐसा नहीं कि लाला लाजपत राय जाकर कहीं पर बम बम फेंक रहे थे, लेकिन इनसे गाइडेंस वगैरह लेते रहते थे और कई मतलब एक जुड़ाव था इनका, आप समझ रहे हो, ये जितने भी यंग लड़के थे इनका सबका लाला लाजपत राय के साथ बहुत अच्छा जुड़ाव था। तो लाला जी की इस प्रकार से निर्मम लाठीचार्ज में जब हत्या होती है तो इससे काफ़ी लोग सहम जाते हैं और ये जो नए जवान लड़के थे इनके अंदर एक गुस्सा आ गया कि इस तरह से कैसे बर्ताव किया जा सकता है एक सीनियर लीडर के साथ, लाला लाजपत राय के साथ। तो शेरे पंजाब की इस मृत्यु से ये जो HSRA का यंग कार्डर है ये बिल्कुल ही आहत हो जाता है और डिसाइड करता है कि इसका बदला लेना पड़ेगा। बदला लेने के लिए ये डिसाइड करते हैं कि जिस पुलिस वाले ने लाठीचार्ज का ऑर्डर दिया था उसको हम मार देंगे।
तो लाठीचार्ज का ऑर्डर किसने दिया था? वहां के सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस स्कॉट ने। लेकिन लाहौर शहर की बात है तो एसपी था स्कॉट, तो हमला करना था स्कॉट पर, लेकिन गलती से इन्होंने किसी और की हत्या कर दी। जब फायर करने गए तो वहां कोई दूसरा पुलिस वाला था, उसको गोली लग गई और उसकी हत्या हो जाती है, उसकी मृत्यु हो जाती है। उसका नाम था सॉन्डर्स। तो इसीलिए जब ये कोर्ट का केस चला तो उसको सॉन्डर्स मर्डर ट्रायल कहा जाता है। तो जो भी आप देखोगे कि ब्रिटिश history क्या लिखती है, इस तरह से लिखते हैं, Kakori conspiracy trial, Saunders murder trial. तो वो जो भी ट्रायल होता है कोर्ट में उसका नाम उस घटना के बेसिस पर आ जाता है। तो Bhagat Singh, राजगुरु और चंद्रशेखर आजाद गए थे एसपी स्कॉट को मारने के लिए, लेकिन इन्होंने गलती से सॉन्डर्स को मार दिया। तो वो जो फेज वन की प्रॉब्लम थी ना कि टारगेट कोई और है लेकिन हत्या किसी और की हो जाती है, ये प्रॉब्लम फेज टू में भी कंटिन्यू रहती है। तो यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन की कुछ मिस्टेक हो गई थी, इसीलिए इन्होंने गलत व्यक्ति को मार दिया। और इस सॉन्डर्स की हत्या करके इनको तो लगा था कि हमने स्कॉट को मार दिया है और ये चले गए, लेकिन स्कॉट वहां पर जिंदा बच गया था। फिर से पुलिस क्रैकडाउन करती है, लेकिन इस बार इनको अरेस्ट नहीं कर पाती है। लेकिन होता क्या है कि ब्रिटिश सरकार इस सॉन्डर्स की हत्या का इस्तेमाल करती है प्रोपेगेंडा के लिए। ब्रिटिश गवर्नमेंट कहती है कि देखो ये आतंकवादी हैं, किसी की भी हत्या कर देते हैं, सॉन्डर्स ने कुछ नहीं बिगाड़ा था, एक पुलिस वाले को आकर मारकर चले गए। तो इससे क्या होता है कि Bhagat Singh जैसे जो नेता हैं उनको लगता है कि यार देखो जब तक प्रोपेगेंडा वॉर हम नहीं जीत रहे, जब तक लोगों को नहीं पता कि हम क्या करना चाह रहे हैं, तब तक सब बेकार है। तो Bhagat Singh एक आइडिया दिमाग में लाते हैं कि क्यों ना हम लेजिस्लेटिव असेंबली में, यानी कि दिल्ली में जहां आज संसद भवन है उस जगह सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली चलती थी, वहां जाकर हम बम फेंकते हैं। मकसद ये नहीं है कि लोगों को मारना, क्योंकि वहां लेजिस्लेटिव असेंबली में ब्रिटिश ही नहीं बल्कि हमारे खुद के नेता भी बैठते थे, तो किसी को भी मारना इनका मकसद नहीं था। उन बम में कुछ था भी नहीं, वो खाली आवाज़ वाले बम थे और उससे बस किसी को थोड़ी बहुत ऐसी हियरिंग लॉस वगैरह भी नहीं हुआ था, हल्की फुल्की चोट आई थी लोगों को, बाकी किसी की डेथ नहीं हुई थी इस बॉम्बिंग में। तो इन्होंने ये डिसाइड किया कि हम लेजिस्लेटिव असेंबली में जाकर बम फेंकेंगे। अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस की ये घटना है। तो HSRA लीडरशिप जो है वो मकसद क्या था उसका कि लोगों को पता चले कि हम चाहते क्या हैं। अब बम फेंकने से कैसे पता चलेगा कि क्या चाहते हो? देखो इनका मकसद था कि बम फेंक कर हम अपने आप को अरेस्ट करने देंगे, हम खुद ही आत्मसमर्पण कर देंगे। जब आत्मसमर्पण होगा तो कोर्ट में क्या चलेगा? केस चलेगा। कोर्ट में कोई भी केस चलता है तो डेली उसकी अखबारों में रिपोर्टिंग होती है, और जब अखबारों में डेली रिपोर्टिंग होगी तो हम हमारी बातें कह पाएंगे और हमारी बातें फ्री में लोगों तक पहुंच जाएगी। कोई पर्चा नहीं छपवाना पड़ेगा, कोई किताब नहीं छपवानी पड़ेगी, फ्री में हमारी पब्लिसिटी होगी। तो चाहे बुरी पब्लिसिटी हो वो भी अच्छी है, और हम हमारी बात जो हमारे आइडियल्स हैं उनको बाहर ला पाएंगे। तो ये Bhagat Singh का प्लान था। हालांकि इसके खिलाफ भी थे कुछ लोग HSRA में, उनका कहना है कि भाई आप जेल चले जाओगे, आपको फांसी होना तय है, तो मूवमेंट डिरेल हो सकता है। लेकिन फिर भी Bhagat Singh went ahead with this plan. 8 April 1929 को Bhagat Singh और बटुकेश्वर दत्त, नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लेना। इन्होंने असेंबली में जाकर दर्शक दीर्घा में बैठकर ऊपर से बम फेंके और नारे लगाए।
सोशलिज्म के ऊपर और आज़ादी को लेकर इस तरह के इन्होंने नारे लगाए। वहां पर बिल कौन सा पास हो रहा था, बिल के खिलाफ भी इन्होंने बोला कि देखो ये बिल ही गलत है अंग्रेजों का, ट्रेड डिस्प्यूट बिल और पब्लिक सेफ्टी बिल। ये पब्लिक सेफ्टी बिल स्पेसिफिकली इसीलिए लाया जा रहा था ताकि क्रांतिकारी नेताओं को अरेस्ट करके जेल में डाला जा सके बिना किसी एविडेंस के। तो ये दोनों ही बिल के नाम याद रखिएगा, एग्जाम में प्रीलिम्स में डायरेक्टली पूछा जाएगा कि Bhagat Singh ने जब बम फेंका था तो असेंबली में कौन से बिल पर चर्चा चल रही थी, तो पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल उस दिन पास होने वाले थे, इन पर चर्चा चल रही थी। बम फेंक कर Bhagat Singh ने पहली बात ये कही थी चिल्लाकर वहां पर कि हम इन बहरों को सुनाने आए हैं। क्या सुनाने आए हैं? कि हमारी बात, हमारी बात सुनो, तुम बहरे हो, बहरे हो चुके हो और हम इन बम के माध्यम से तुम्हारे को सुनाई देगा। तो ये उस समय के अखबार हैं, रेड्स बॉम्ब इंडियन लेजिस्लेचर। इनको रेड्स कहते थे क्योंकि कम्युनिज्म का रंग लाल होता है, सुर्ख लाल रंग जो कम्युनिस्ट रशिया के झंडे में भी था, सोवियत यूनियन के झंडे में, तो इसीलिए इनको कहा गया उस समय कि रेड्स ने बॉम्ब कर दिया है इंडियन लेजिस्लेचर को। अब ब्रिटिश मीडिया ने इसको बहुत बड़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया। देखो ब्रिटेन जो है वो कम्युनिज्म के बिल्कुल खिलाफ था। ब्रिटेन में कम्युनिज्म से इतना डर था कि जिस पे कम्युनिज्म का थोड़ा सा भी शक होता था उसको तुरंत जेल में डाल देते थे, कोई एविडेंस भी नहीं रखते थे। तो यहाँ पर भी जो घटना होती है भारत में उसको बढ़ा चढ़ाकर लंदन के अखबारों में पेश किया गया इस तरह से। देखो रेड्स बॉम्ब द लेजिस्लेचर, अब यहाँ पर ये कहीं नहीं लिखा है कि किसी की मृत्यु नहीं हुई, किसी को ज़्यादा चोट नहीं लगी, लेकिन बड़ी बड़ी हेडलाइन ये ही है कि बॉम्ब इंडियन लेजिस्लेचर। इससे आपको पढ़कर एक बार को क्या लगेगा, अगर आप अखबार पढ़ते हो सिर्फ हेडलाइन देखते हो, आपको लगेगा पक्का बॉम्ब फेंका है, दो चार लोग तो मरे ही होंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। बस ये लिखा हुआ है कि कॉजेज इंजरी टू मैनी। तो ब्रिटिश मीडिया ने इस इवेंट को मैग्नीफाई किया ताकि ब्रिटिश सरकार और ज़्यादा सख्त नियम बनाए, ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये पावर मिल जाए कि वो और सख्त कानून बनाकर इन क्रांतिकारियों को जेल में डाल सके। तो Bhagat Singh, सुखदेव, राजगुरु, इन तीनों को अरेस्ट करके जेल में डाला गया और इनका जो ट्रायल चलता है उसको कहा गया लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस, क्योंकि इन पर वो सॉन्डर्स वाला मुकदमा भी चला दिया था, ठीक है, बाद में वो भी पता चल गया कि इन्होंने ही किया था। तो लाहौर कॉन्स्पिरेसी ट्रायल चलता है, तो इसमें सॉन्डर्स वाला भी केस जोड़ दिया था। तो लाहौर कॉन्स्पिरेसी या सॉन्डर्स मर्डर ट्रायल दोनों कह सकते हो, दोनों साथ ही चल रहे थे। तो इनको लाहौर की जेल में रखा गया, वहीं पर अदालत में इनके खिलाफ मुकदमा चलता है और वहीं पर Bhagat Singh ने कोर्ट में जो भी बातें कही वो अखबारों में रोज छपती थी और इस तरह से Bhagat Singh एक नेशनल हीरो बन जाते हैं। मतलब ये सब कुछ एक दिन में नहीं हुआ था, कोर्ट केस लंबा चला था, डेढ़ साल तक चला था। तो डेढ़ साल के टाइम पीरियड में Bhagat Singh, राजगुरु, सुखदेव ये एक तरह के नेशनल हीरोज बन जाते हैं, रेवोल्यूशनरीज। और Bhagat Singh ने जेल में रहते हुए एक पैम्फलेट लिखा था, एक ऐसे लिखा था, why I am an atheist. कभी समय हो तो इसको पढ़िएगा। Bhagat Singh के नाम पर लोग कई बार व्हाट्सएप पर या फिर सोशल मीडिया पर कुछ भी लिख देते हैं जो उन्होंने कहा ही नहीं था। तो उनका जो ये पर्चा है, इसको पर्चा ही कहा गया था उस समय, why I am an atheist, इसको ज़रूर पढ़िएगा कभी आपके पास टाइम हो तो। बहुत सेंसिबल अच्छी चीज़ें इसमें लिखी है। जेल में इन्होंने रेवोल्यूशनरीज ने कंडीशंस के खिलाफ एक तरह से सत्याग्रह भी किया, मतलब वहाँ पर नॉन वायलेंस को फॉलो कर रहे थे जेल में, तो इन्होंने कहा कि हम खाएंगे पिएंगे नहीं जब तक जेल की कंडीशंस नहीं सुधरती, हमें लिखने का सामान नहीं मिलता, अखबार मुहैया नहीं कराया जाता, मतलब एक डिसेंट ट्रीटमेंट जो एक पॉलिटिकल कैदी को मिलना चाहिए वो हमें दिया जाए। ब्रिटिश सरकार कहती थी कि तुम पॉलिटिकल कैदी नहीं हो, तुम कोई महात्मा गांधी या जवाहरलाल नेहरू नहीं हो कि हम तुम्हें पॉलिटिकल कैदी माने और अखबार दें, यू आर टेररिस्ट। लेकिन ये कहते थे कि नहीं, हम राजनैतिक कैदी हैं तो हमारे साथ राजनैतिक कैदियों जैसा व्यवहार होना चाहिए, हमें अखबार लिखने के लिए मटीरियल दिया जाए। और जब दिया गया अल्टीमेटली मटीरियल भूख हड़ताल के बाद, तो इन्होंने ये पर्चा लिखा था why I am an atheist. December 1929 में जब Bhagat Singh राजगुरु सुखदेव जेल में थे तो चंद्रशेखर आजाद पीछे से एक और घटना करते हैं। वो वाइसरॉय की ट्रेन को बम से उड़ाने की कोशिश करते हैं, हालांकि असफल रहे थे, लेकिन जो वाइसरॉय अरविंद की ट्रेन है, देखो वाइसरॉय की स्पेशल ट्रेन हुआ करती थी तो उनका अलग डब्बा लगता था ट्रेन वगैरह में, कई बार अलग ट्रेन ही चलती थी, तो इसको पूरी तरह से ब्लास्ट करने की कोशिश करी, अनसक्सेसफुल रहे, लेकिन पुलिस ने फाइनली इनके पीछा करके कई महीनों तक इनके पीछे लगकर इनका ठिकाना पता कर लिया और फरवरी 1931 को चंद्रशेखर आज़ाद को चारों तरफ से घेर लिया गया इलाहाबाद के एक पार्क में। और आप में से अगर कोई इलाहाबाद से या प्रयागराज से है तो मुझे उस पार्क का नाम नीचे बताइएगा, पुराना नाम भी बताना, और बाद में तो ऑफकोर्स आज़ाद पार्क उसका नाम पड़ गया है, लेकिन उस समय उस पार्क का नाम आज़ाद पार्क नहीं था, कुछ और नाम था। अगर किसी को उसका नाम पता है तो नीचे कमेंट में लिखना। प्रयागराज के आप कहीं से भी कोई हो तो आप लोगों को पता हो सकता है, I want the answer in the comments. तो फरवरी 1931 में चंद्रशेखर आज़ाद जब पुलिस से चारों तरफ घिरे हुए थे तो इन्होंने पुलिस के पास जाने से बेहतर ही समझा, जेल में जाने से बेहतर ही समझा कि मैं अपना जीवन खुद ही खत्म कर देता हूँ। So he shot himself before he was captured. इन्हें पता था कि अगर अरेस्ट कर लिया तो फांसी की सजा होगी, सजाए काला पानी भेजेंगे, टॉर्चर करेंगे, कुछ भी कर सकते हैं। तो इन्होंने अपने आप को गोली मार ली और ये बहुत ही एक फेमस मतलब मोमेंट है चंद्रशेखर आज़ाद का। इसके तुरंत बाद फरवरी 1931 की ये घटना है, इसके तुरंत बाद 23 मार्च को Bhagat Singh, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सजा दे दी गई। लाहौर कॉन्स्पिरेसी ट्रायल में इनको दोषी करार दिया गया था। 23 मार्च की तारीख डिसाइड हुई। इनके फांसी के सर्कमस्टांसेस भी बहुत अजीब से थे। ब्रिटिश सरकार को लग रहा था कि जनता इकट्ठा हो जाएगी तो इनको चुपके से जेल में फांसी दे दी, किसी को बिना बताए, इनके परिवारों को भी मिलने नहीं दिया गया था, और इनकी बॉडीज को परिवार को देने की बजाय ब्रिटिश सरकार ने बाहर ले जाकर जला दिया चुपके से। और ये सब हो रहा था हुसैन, मतलब लाहौर में ये सब हो रहा था। तो जहाँ इनकी बॉडीज जलाई गई थी वहाँ पर आज हुसैनी वाला बॉर्डर है, तो हुसैनी वाला के पास में उनकी लाश को जलाया गया था। बिल्कुल भी मतलब प्रॉपर तरीके से इनको नहीं दिया गया, अंतिम क्रिया इनकी नहीं हुई थी। बाद में इसको लेकर काफ़ी बवाल भी हुआ था। बस अभी इतना सा नाम याद रख लेना, हुसैनी वाला बॉर्डर है आज के समय में, ठीक है, पंजाब में। आई थिंक डिस्ट्रिक्ट मुझे याद नहीं है, it must be Fazilka, Fazilka district होना चाहिए। अगर कोई पंजाब से है तो कमेंट करके बता देना। I think it is Fazilka district only. Hussaini Wala border का नाम है, जैसे वाघा बॉर्डर क्रॉसिंग है ना, वैसे ही हुसैनी वाला में भी एक बॉर्डर क्रॉसिंग है। हालांकि वो इतनी फेमस नहीं है, छोटी सी है, but still it is relevant because of the history of Bhagat Singh, Sukhdev and Rajguru. तो 23 मार्च 1931 को इन तीनों को फांसी पर चढ़ाया जाता है और ये उस समय का अखबार है। All three are executed, first page headline है। क्योंकि अब ये 2 साल का जो टाइम था ना, इसमें ये लोग हीरो बन गए थे देश में, क्योंकि इनकी जो इनका मकसद था वो इनका मकसद पूरा हो गया। इन्हें क्या चाहिए था कि लोग हमारे उद्देश्य के बारे में जानें। हो सकता है कि Bhagat Singh 10 और Bhagat Singh देश में निकल जाए, 100 और Bhagat Singh निकल जाए, ये इनका टारगेट था। तो इन्होंने अपनी जान कुर्बान कर दी, अपने आप को सरेंडर कर दिया, ये सोचकर कि हमसे इंस्पायर होकर देश में और लोग इस प्रकार से आगे आ जाएंगे। अच्छा, अब HSRA जो है इसकी गतिविधियां 1931 के बाद बिल्कुल ही डिक्लाइन हो जाती है, क्योंकि सारी टॉप लीडरशिप जा चुकी थी और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हो जाता है 1930 में। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आने के बाद में कई सारे जो नेता थे रेवोल्यूशनरी वाले वो इस मूवमेंट के साथ जुड़ गए। सुभाष चंद्र बोस जैसे जो नेता हैं उनकी अपनी अलग पॉलिटिक्स चल रही थी। तो कुल मिलाकर HSRA की गतिविधियां 1931 के बाद खत्म सी हो जाती हैं। लेकिन जब ये 6-7 साल एक्टिव था 1920s में, तो ये बहुत बड़ा संगठन था और इन्होंने कई सारे कारनामे किए थे। इनका एक संविधान था जिसको येलो पेपर कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम्स में डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं इस पे, स्टेट पीसीएस वालों का फेवरेट क्वेश्चन है ये, येलो पेपर कॉन्स्टिट्यूशन किसका है? तो ये HSRA का था, पीले रंग के कागज पे लिखा गया था, इसीलिए इसको HSRA का येलो पेपर कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। तो इसमें HSRA का नाम, उनके लक्ष्य, ये सब लिखा हुआ था और इसको लिखा था बिस्मिल और कई अन्य लोगों ने, लेकिन ओरिजिनल जो मतलब ड्राफ्ट है इसका कहते हैं रामप्रसाद बिस्मिल ने लिखा था, लेकिन अकेले वो नहीं थे, सचिन सान्याल जैसे लोग भी इसमें शामिल थे। लेकिन जो रेवोल्यूशनरी नाम का इनका मैनिफेस्टो है कि हम काम कैसे करेंगे, उसका नाम था द रेवोल्यूशनरी, ये मैनिफेस्टो सचिन सान्याल ने लिखा था। और एक और इनका पर्चा था जिसका नाम था फिलोसॉफी ऑफ द बॉम्ब, जिसमें हिंसक तरीकों के बारे में, बॉम्ब के बारे में बताया गया कि एक बॉम्ब इतना सक्सेसफुल क्यों है, कहीं पर भी बम फेंक दो और टारगेट हासिल करो। तो इस तरह की बातें फिलोसॉफी ऑफ द बॉम्ब नाम के इस पर्चे में लिखी गई थी। ये लिखा था भगवती चरण वोरा ने। तो ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं, एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस में ये फेवरेट पार्ट है एग्जामिनर्स का। किसने लिखा है philosophy of the bomb? Bhagwati Charan Vora. The revolutionary किसने लिखा है? आप लोग Bhagat Singh को टिक करोगे, Bhagat Singh नहीं, सचिन सान्याल ने लिखा था। और येलो पेपर कॉन्स्टिट्यूशन किसने लिखा है? बिस्मिल और अन्य कई नेताओं ने। ये बेसिकली HSRA से संबंधित है। तो ये तीनों पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं। अब आ जाइए बंगाल पे। तो बंगाल में रेवोल्यूशनरी गतिविधियां जो हैं वो पुराने जो लोग थे ना, जो अनुशीलन समिति और युगांतर के थे, वही उनको लीड करते हैं। तो अब यहाँ पर देशबंधु चितरंजन दास जो हैं वो कांग्रेस के सबसे सीनियर लीडर थे। इन्होंने प्रो चेंजर में काफ़ी बड़ा रोल प्ले किया था, आपको पता ही होगा। लेकिन इनकी डेथ के बाद बंगाल की जो कांग्रेस है वो दो हिस्सों में विभाजित हो जाती है। एक फैक्शन को लीड करते हैं जे एम सेन गुप्ता और दूसरे को लीड करते हैं सुभाष चंद्र बोस। तो अनुशीलन समिति वाले जो लोग हैं वो जे एम सेन गुप्ता को सपोर्ट करते हैं और युगांतर ग्रुप वाले सुभाष बोस को। जे एम सेन गुप्ता कौन थे, इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लो। बोस के बारे में भी मैं आपको बेसिक बता देता हूँ। अब एक बात याद रखना, गांधी जी नेहरू जी के जीवन पर सवाल नहीं आते हैं, वो बच्चों वाले सवाल हैं, हर बच्चे को पता होता है उनका आंसर। UPSC इस तरह के सवाल अब नहीं पूछती है, ठीक है। आएंगे तो उनके अखबार वगैरह पे आ सकते हैं, मतलब अगर मैं पर्सनल लाइफ history या ट्रेजेक्टरी की बात करूं, बाकी घटनाएं तो इंपॉर्टेंट है ही। लेकिन अब जो ये दूसरे नेता है ना, राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद के आंदोलन में, राष्ट्रीय आंदोलन में जो शामिल थे, उनके ऊपर सवाल आते हैं। तो अब जे एम सेन गुप्ता के ऊपर कोई क्वेश्चन आ गया तो आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि कौन थे। तो जतिंद्र या यतीन्द्र मोहन सेन गुप्ता जो हैं ये चितगोंग से बिलोंग करते थे। चितगोंग कहाँ है? चटगांव, जो आज बांग्लादेश में आता है। It is towards the eastern part of Bangladesh, Myanmar के बॉर्डर के पास में। तो वहाँ पर एक ज़मींदार परिवार में इनका जन्म हुआ था। काफ़ी अमीर परिवार से थे, ज़्यादातर जो सीनियर लीडर्स हैं वो सब अमीर परिवारों से ही थे। एज यूजुअल लॉ पढ़ने के लिए इंग्लैंड गए, सबकी यही कहानी है, चाहे गांधी हो, नेहरू हो, सुभाष बोस हो। सुभाष बोस लॉ पढ़ने नहीं गए थे, वो नॉर्मल ग्रेजुएशन करने गए थे, बट हाँ इंग्लैंड सभी जाते हैं पढ़ने के लिए। तो ये इंग्लैंड में लॉ की पढ़ाई कर रहे थे, तो वहाँ पर एक ब्रिटिश महिला से ये शादी कर लेते हैं, एडिथ एलन ग्रे, जो बाद में भारत आकर हिंदू धर्म अपना लेती है और इनका नाम हो जाता है नेली सेन गुप्ता। तो ये नेली सेन गुप्ता और जतिंद्र मोहन सेन गुप्ता दोनों ही राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल थे, husband wife, both were part of the national politics. फिर इन्होंने अपनी लीगल प्रैक्टिस छोड़ दी और फुल टाइम पॉलिटिक्स ज्वाइन कर ली। 1925 में ये बंगाल स्वराज पार्टी के अध्यक्ष चुने जाते हैं सी आर दास के बाद। तो स्वराज पार्टी याद है ना आपको, तो ये बंगाल का जो उसका स्वराज पार्टी का एरिया था उसमें सी आर दास की मृत्यु के बाद जे एम सेन गुप्ता के हाथ में कमान आ जाती है। 1930 में इन्हें अरेस्ट किया गया ब्रिटिश सरकार के द्वारा, क्योंकि ये भारत और बर्मा के विभाजन के खिलाफ भाषण दे रहे थे, रैली कर रहे थे। और अभी बर्मा सेपरेट नहीं किया गया, अल्टीमेटली 1935 में कर दिया था, उसके पहले बातचीत चल रही थी। तो यंगोन में ये रैली चल रही थी, रंगून में, और वहां पर इन्हें अरेस्ट किया गया था। दूसरे धड़े के जो नेता थे सुभाष चंद्र बोस, बोस जो हैं ये डायरेक्टली रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज में शामिल नहीं थे, लेकिन ऐसा माना जाता है कि इनका पूरा सपोर्ट था रेवोल्यूशनरी गतिविधियों में को, और जो भी दूसरे रेवोल्यूशनरी गतिविधि करने वाले लोग थे उनको बोस पूरी सहायता प्रदान करते थे। तो बोस का जन्म भी एक बहुत ही अमीर परिवार में हुआ था, बंगाली ब्राह्मण परिवार था। कटक में इनका जन्म हुआ था, जो आज उड़ीसा में आता है। थे बंगाली लेकिन कटक उड़ीसा में इनका परिवार रहता था। तो इनके चार भाई थे, और तो चारों भाई बहुत पढ़ने में इंटेलिजेंट थे, और पिताजी ने इनको कहा कि तुम पढ़ो लिखो और आईएएस बनो। तो ये इंडियन सिविल सर्विस का एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं लंदन, और वहाँ पर ग्रेजुएशन भी करते हैं कैम्ब्रिज में, और साथ साथ में एग्ज़ाम देते हैं। एग्ज़ाम उस समय भी लंबा चलता था, डेढ़ दो साल का प्रोसेस था। और याद रखना वैकेंसी कितनी होती थी, छः वैकेंसी थी केवल। भारत के जो लोग हैं वो केवल छः पदों पर अप्लाई कर सकते थे आईसीएस में, और उसमें इनकी फोर्थ रैंक आई थी। तो इन्होंने सारे रिटर्न एग्जाम पास कर लिए, लेकिन जो फाइनल राउंड था जो इंडिया में होना था उसमें कुछ इंडिया से रिलेटेड क्वेश्चंस वगैरह आते थे। It was kind of like an interview, आप कह लो कि फाइनल राउंड इनका बाकी था। तब उस फाइनल राउंड से पहले जो महीने थे उन महीनों में ये अपने भाई को और अपने पिताजी को लिखते हैं चिट्ठियों में, जो बाद में हमें पता चलती हैं, जो पब्लिक हो गई, उसमें इन्होंने लिखा कि मेरा मन नहीं है मैं ज्वाइन करूँ इसे। आईसीएस की नौकरी जो उस समय आज की तरह ही उस समय बहुत प्रतिष्ठित थी, आज तो फिर भी 180 आईएएस ऑफिसर बनते हैं, तब तो भारत से केवल 6 आईएएस ऑफिसर बनते थे, आईसीएस ऑफिसर।
तो समझ लो आपकी कितनी प्रेस्टीजियस जॉब थी। उस जॉब को ये लात मारकर आ गए। इन्होंने कहा कि मुझे नहीं चाहिए ये नौकरी, एक सिविल सर्वेंट बन के मैं बंद जाऊंगा, मैं देश की सेवा वैसे नहीं कर पाऊंगा जैसा मैं करना चाहता हूँ। तो इनके घर वालों ने इनकी इच्छाओं का सम्मान किया और कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं, तुम आ जाओ। इन्हें लगा कि नेशनलिज्म सर्वोपरि है, सिविल सर्विसेज से ज़्यादा बड़ा राष्ट्रवाद है, और राष्ट्रवाद के लिए मुझे अगर काम करना है, देश के लिए काम करना है, तो फिर मैं इस सेवा को ज्वाइन नहीं कर सकता। और ये जब पढ़ रहे थे, बाय the way इनकी एज क्या थी, he was born in 1897, और ये सब बातें हो रही है 1920 की। 1920 में इन्होंने एग्जाम क्वालिफाई किया था, 23 साल की उम्र थी। तो और वहाँ पर ये कैम्ब्रिज में पढ़ाई भी कर रहे थे। तो जब ये पढ़ाई कर रहे थे, एग्जाम अपीयर कर रहे थे आईसीएस का, उस समय ये सी आर दास के संपर्क में थे, और सी आर दास जो हैं उन्हीं के नेतृत्व में आकर यहाँ पर इंडिया में ये काम करते हैं। सी आर दास इनके मेंटोर थे। तो ये एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि बोस का मेंटोर कौन था, गांधी जी नहीं थे, सी आर दास थे। By the way Bose Bharat आते ही सबसे पहले 1921 में मिलने किससे गए थे, गांधी जी से। गांधी जी उस समय क्या चला रहे थे, non cooperation movement. Bose was very impressed कि क्या शानदार, मतलब ये भी देखो लॉयर हैं, विदेशों से आए हैं मेरी तरह बिल्कुल, और 45-50 की उम्र की उम्र के एक आदमी हैं, और जिनको भारत में आए हुए गिनती से 6 साल हुए हैं, और ये आकर यहाँ आंदोलन चला रहे हैं। तो बोस गांधी जी को चिट्ठी लिखते हैं, उनसे बोलते हैं मुझे टाइम चाहिए, आपसे मिलना है। तो एक 23-24 साल का नौजवान उनसे मिलने पहुंचता है, लेकिन ऐसा बताते हैं बाद में बोस ने अपनी किताब में लिखा था, I was very disappointed with Gandhi. इन्होंने ऐसा कहा कि जो अहिंसा का रास्ता गांधी जी बता रहे थे उससे बोस संतुष्ट नहीं थे। उनको लगा था कि देखो थोड़ा सा रेवोल्यूशनरी क्रांतिकारी होना जरूरी है। तो बोस जो है वो सी आर दास के साथ चले जाते हैं बंगाल में, बोलते हैं कोई बात नहीं, गांधी जी अपना काम कर रहे हैं, सी आर दास के साथ मैं जुड़ जाता हूँ बंगाल में। और सी आर दास के मेंटोरशिप में इन्होंने काफ़ी तरक्की करी। धीरे धीरे ये कैलकाटा म्यूनसिपैलिटी के अंदर भी चेयरमैन बन जाते हैं, वहाँ पर चुनाव भी जीतते हैं। और इनकी नाइनटीन ट्वेंटीज़ में जो पूरी पॉलिटिक्स है कांग्रेस से जुड़ी हुई थी। तो Bose was an integral part of Congress in nineteen twenties and thirties. In fact 1928 आते आते ये कांग्रेस के सबसे सीनियर लीडर्स में से एक बन चुके थे, केवल 8 साल में। क्या उम्र थी इनकी यहाँ पर, 33-34 साल की उम्र थी, और उसमें ये देश के सबसे बड़े नेताओं में थे। जवाहरलाल नेहरू से इनकी बहुत अच्छी पटती थी, he was very close to Nehru, क्योंकि दोनों जो है सोशलिज्म पर बॉन्ड करते थे। अब आज के समय में आप लोगों को लग, सुनकर बड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन ये सच्चाई है कि नेहरू और बोस जो हैं ये बिल्कुल एक ही विचारधारा वाले लोग थे। दोनों सोशलिज्म की तरफ बहुत अट्रैक्टेड थे और दोनों लेफ्ट विंग के लीडर्स थे। कांग्रेस में एक लेफ्ट विंग हुआ करता था फैक्शन, उसको ये दोनों लीड करते थे। अब बोस जो है इनका यहाँ पर रोल क्या था, पूरे 1920 के दशक में बोस खुद कभी भी ओपनली इन गतिविधियों में शामिल नहीं होते, लेकिन ये सभी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर भी कई सारे ग्रुप्स फिर से आते हैं पावर में, लेकिन अब वो 1910 वाली बात नहीं है, इनमें अनुशीलन समिति जैसी बात नहीं है, बट स्टिल काफी कुछ करते हैं ये। जैसे Calcutta police commissioner Charles Tegart की हत्या की कोशिश करी गई, असैसिनेशन अटेम्प्ट किया था, क्योंकि टेगार्ट जो है वो कई सारे रेवोल्यूशन रेवोल्यूशनरीज को और कांग्रेस के नेताओं को जेल में डालकर टॉर्चर कर रहा था उस समय। तो टेगार्ट की हत्या करने की कोशिश करते हैं, लेकिन एज यूजुअल चूक जाते हैं और किसी दूसरे व्यक्ति की हत्या हो जाती है। डे नाम का कोई एक अंग्रेज था, उसकी हत्या हो गई। टेगार्ट पर हमले के बाद ब्रिटिश पुलिस बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती है और रेवोल्यूशनरीज को पकड़ना शुरू करती है और तेज़ी से उनके ऊपर क्रैकडाउन किया गया। सुभाष बोस को भी अरेस्ट कर लिया गया। ऐसा माना गया कि इनका यहाँ पर पूरा सपोर्ट था, लेकिन कोई डायरेक्ट एविडेंस मिल नहीं पाया तो अल्टीमेटली इन्हें छोड़ना पड़ा। बट हाँ, कुछ महीनों के लिए ये भी जेल में रहे थे। गोपीनाथ साहा को तो फांसी पर चढ़ा दिया गया। इस तरह के कुछ छुटपुट हमले और भी होते रहे बंगाल में, लेकिन सबसे बड़ा जो इवेंट है वो है चितगोंग आर्मरी रेड। तो बंगाल में चितगोंग नाम की एक जगह है जो आज बांग्लादेश में आती है। वहां पर सूर्या सेन जो कि एक स्कूल टीचर थे, इनके नेतृत्व में चितगोंग की आर्मरी जहां पर हथियार रखे जाते हैं उस पर हमला किया और इन्होंने कुछ समय तक पूरे टाउन पर अपना कब्जा जमा लिया था और हथियार अपने कंट्रोल में लेकर कई घंटों तक लड़ाई लड़ी। जब तक ब्रिटिश ट्रूप्स आई दूसरे एरिया से, तब तक इन्होंने वहां पर अपना शासन स्थापित करके आज़ाद झंडा भी फहरा दिया था। सूर्या सेन ने कहा कि अब हम इसको आज़ाद घोषित कर देते हैं, हालांकि ये ज़्यादा समय तक चल नहीं पाया। तो सूर्या सेन जो है ये पहले अनुशीलन समिति के भी सदस्य रहे थे, कांग्रेस के भी मेंबर थे और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भी काफ़ी एक्टिव थे। इनको जेल भी हुई थी, दो साल जेल में रहे थे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बाद में। और 1930 में इन्होंने अपने कई साथियों के साथ मिलकर ये चितगोंग में आर्मरी की रेड करी थी। तो ये आर्म्ड रेबेलियन था और इसमें कई लोग और शामिल थे, जैसे कि प्रीतिलता वाडेदार जैसी महिलाएं भी इसमें शामिल थी। और इन्होंने दो बड़ी जो आर्मरीज हैं चितगोंग की वो अपने कब्जे में ले ली और कई सारे हथियार अपने कंट्रोल में ले लिए। टारगेट क्या था कि हथियार अपने पास ले लो ताकि आगे गुरिल्ला वॉरफेयर भी अगर लड़ना है तो वो लड़ा जा सके। तो इन्होंने चितगोंग को पूरा कट ऑफ कर दिया था कई घंटों के लिए, टेलीग्राफ लाइन्स हटा दी, टेलीफोन लाइन को तोड़ दिया, रेलवे लिंक भी हटा दिया, पटरियों को उखाड़ कर रेलवे लिंक भी कट ऑफ कर दिया ताकि सेनाएं ना भेजी जा सके दूसरे एरिया से चितगोंग। बट अल्टीमेटली देखो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन बहुत एफिशिएंट था, एक दो दिन के अंदर अंदर वहाँ पर दूसरी टुकड़ियाँ पहुँच गई और इनके जो साथी हैं वो लड़ नहीं पाए वहाँ से, तो इनको रिट्रीट करना पड़ा। तो इनके कई साथियों की वहाँ डेथ हो गई थी और उसके बाद ये जंगलों की तरफ भाग गए और दो तीन साल जंगलों में रहकर ही ये लगातार गुरिल्ला वॉरफेयर चलाते रहे। तो अप्रैल 1930 में ये पैंसठ एक्टिविस्ट ने हमला किया था। ये अपने आप को इंडियन रिपब्लिकन आर्मी कहने लगे थे, अनुशीलन समिति के नाम से अटैक नहीं किया था। They called themselves the Indian Republican Army Chittagong branch. और बाद में जब ये चितगोंग से जंगलों की तरफ भागे तो दो तीन साल तक जंगलों में रहकर इन्होंने स्ट्रगल किया। अल्टीमेटली 1933 में इनको अरेस्ट कर लिया जाता है और इनका काफ़ी बुरी तरह से टॉर्चर किया गया जेल में। It was very bad torture जो इन्होंने सूर्या सेन ने मास्टर दा ने सहा था। और ये एक ऐसे व्यक्ति थे जो आज भी एक इंस्पिरेशन है। इन्होंने राष्ट्रीय ध्वज जो है ये आर्मरी, चितगोंग आर्मरी के ऊपर फहरा दिया था कुछ घंटों के लिए और कहा था कि यहाँ पे आज़ाद सरकार आ चुकी है, रेवोल्यूशनरी सरकार आ चुकी है, कंट्रोल ले चुकी है और यहाँ ब्रिटिश हुकूमत नहीं चलती है। लेकिन उसके बाद दो तीन साल बाद अल्टीमेटली इन्हें और इनके सभी साथियों को अरेस्ट कर लिया गया और ब्रिटिश ने इस पूरे अपराइजिंग को ख़त्म कर दिया। तो देखो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपराइजिंग्स थी या फिर इवेंट्स थे जो पंजाब में और बंगाल में हुए थे। अब रेवोल्यूशनरीज पर कई तरह के ओपिनियन है। भारत में ही कई इतिहासकार इनको लेकर दो राय हैं। कई सारे हिस्टोरियंस का ये मानना है कि रेवोल्यूशनरीज ने, क्रांतिकारियों ने जो मेन मूवमेंट चल रहा था, जो नॉन वायलेंट मूवमेंट चल रहा था, मेन स्ट्रीम मूवमेंट था, उसको साइड ट्रैक कर दिया, उसको डीरेल कर दिया। और गांधी जी ने तो ये तक लिखा था, गांधी जी ने अपने अखबार यंग इंडिया में एक प्रॉपर लंबा चौड़ा लेख लिखा था 1930 में, जब वो बम फेंका था ना Bhagat Singh ने, उसके बाद इन्होंने एक लेख लिखा था और ये कहा था कि देखो आज ये बम अंग्रेजों पर फेंके जा रहे हैं, कल ये अपने ही लोगों पर फेंके जा सकेंगे। मतलब ये आज हिंसा अंग्रेजों के खिलाफ हो रही है, विदेशी के खिलाफ हो रही है, कल ये हिंसा अपने ही देश के लोगों के खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकती है अगर कोई इनसे सहमत नहीं होगा। तो इसीलिए ये रास्ता ही खराब है, ऐसा गांधी जी का मानना था। तो कई सारे कंजर्वेटिव लीडर्स इनके तरीकों से खुश नहीं थे कि बॉम्ब मत फेंको, चाहे आपको मारना नहीं है किसी को, फिर भी ये हत्या करना, असैसिनेशन अटेम्प्ट्स, ये सब गलत है। आपका राष्ट्रवाद सही जगह है और आप देश की सेवा करना चाहते हो, लेकिन तरीका गलत है। और क्या ये रियल चेंज ला पाए, इसको लेकर भी बहुत सारे सवाल उठाए जाते हैं, क्योंकि ज़्यादातर समय हम ये देखते हैं कि जहां पर भी रेवोल्यूशनरी गतिविधियां बढ़ती है, अंग्रेजों को मौका मिल जाता है सख्त कानून लाने का, रॉलट एक्ट जैसे कानून, पब्लिक सेफ्टी बिल जैसे कानून, और इन कानूनों की मदद से ये ना केवल रेवोल्यूशनरी बल्कि जो कांग्रेस के नेता हैं जो नॉन वायलेंट मूवमेंट में हिस्सा ले रहे थे उनको भी जेल में डाल देते हैं। तो इस प्रकार से रियल लाइफ में क्या ये कुछ अचीव कर पाए, इसको लेकर हमेशा सवाल उठाए जाते हैं। लेकिन दूसरे हिस्टोरियंस ये कहते हैं कि बिल्कुल रेवोल्यूशनरी एक्टिविज्म के कारण, Revolutionary Nationalism के कारण अंग्रेज सरकार डर गई, अंग्रेजी हुकूमत धीरे धीरे डरना शुरू हो जाती है कि अगर हम यहाँ लंबे समय तक रहे तो हो सकता है कि एक दो नहीं बल्कि डेली हम पे कई सौ बॉम्ब फेंके जाएं। और इसका फैक्टर, ये भी एक फैक्टर था अल्टीमेटली हिंदुस्तान छोड़ने के लिए। तो ये हिस्टोरियंस में दो राय है, आप लोगों का क्या मानना है कमेंट में मुझे बताइएगा। तो दोनों ही चीज़ें हैं कि आप कह सकते हो कि दोनों ही कहीं ना कहीं अपने आर्ग्यूमेंट्स मेरिट होल्ड करते हैं। अब मेंस में आपसे यही सवाल पूछे जाएंगे कि comment on the actual outcome of the activities of revolutionaries, कि ये जो क्रांतिकारी हैं इनके काम से क्या बदला, क्या बदलाव आया, तो इस पर आपको कमेंट करना होगा। तो इसमें आपको कई चीज़ें लिखनी होगी कि जैसे कानूनों में बदलाव लाए गए, फिर Bhagat Singh के कारण, Bhagat Singh के ट्रायल के कारण देश का माहौल काफ़ी अलग हो गया, रेवोल्यूशनरीज को एक अलग नज़र से देखा जाने लगा। पहले इनको भारत के भी कई लोग आतंकवादी ही मानते थे, लेकिन उसके बाद ये इनका दृष्टिकोण जो है बदल जाता है। तो इस तरह की बात है। फिर राष्ट्रवाद की जो भावना है वो इन्होंने देश के लोगों में भर दी, तो जो एक नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट ने किया था उसी तरह का काम इन लोगों ने भी किया काफ़ी हद तक, क्योंकि नेशनलिज्म की जो भावना है, देश के प्रति जो प्यार है, वो एक नौजवान तेईस साल का लड़का जब बम फेंक रहा है ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ अकेला खड़ा होकर, तो that image gives a different kind of signal to everyone in the country. तो ये सारी बातें हैं रेवोल्यूशनरीज के ऊपर, ओपिनियंस हैं। लेक्चर का पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। याद रखिए Unacademy सब्सक्रिप्शन में प्लस और आइकॉनिक दो तरह के सब्सक्रिप्शन है। आइकॉनिक का बेनिफिट ये है कि आपको पर्सनल मेंटोर्स के द्वारा गाइडेंस अवेलेबल होगी, जो भी सब्सक्रिप्शन आप लेते हैं उसमें आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। और सब्सक्रिप्शन का फायदा क्या है कि आप लाइव क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं। ऑप्शनल के कोर्सेज भी यहाँ अवेलेबल हैं, लेकिन अभी हमने ऑप्शनल और जीएस का जो कंबाइंड कोर्स है उस पर बहुत अच्छा डिस्काउंट चला रखा है। So you will get it in 49,680 rupees, जिसमें आपको जीएस और ऑप्शनल और टेस्ट सीरीज सब कुछ मिल जाएगा, प्रिंटेड किताबें भी मिल जाएगी। और यहाँ पर आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप महिपाल कोड यूज़ करते हो। कोड यूज़ नहीं करोगे तो ये 55,000 ही रहेगा price. So when you are taking the course subscription, याद रखना कोड लगाना मत भूलना। 28 अगस्त तक ये प्राइसेस हैं, उसके बाद प्राइसेस बढ़ने वाले हैं। और टेस्ट सीरीज अभी हमने फ्री कर रखी है, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, मेंस की टेस्ट सीरीज और ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी इस कॉम्बो कोर्स के साथ आपको फ्री में मिल जाएगी। अगर आप 2 महीने के लिए केवल प्रीलिम्स के लिए तैयारी करना चाहते हैं, 1 ईयर सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, then you can go for the 2 month subscription. ये आपको 13,500 रुपीज़ के लिए अवेलेबल होगा। इसका फायदा क्या है, कोई कमजोर सब्जेक्ट रह गया प्रीलिम्स के पहले, उसको मजबूत कर लो। मेरे अपकमिंग Plus Courses है उनको अटेंड कर सकते हो, जैसे मेरी अभी मिडिवल history की क्लासेस चल रही हैं उनको ज्वाइन कर लो। एमसीक्यू कोर्स आने वाला है एक, उसको ज्वाइन कर सकते हो। तो इस तरह के कोर्सेज को आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। हर वेडनेसडे को नए बैचेस बनते हैं, 1 ईयर 2 ईयर बैचेस, सारे बैचेस आपको वेबसाइट पर, ऐप पर मिल जाएंगे। मिशन AIR 1, जिसमें प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से एमसीक्यूज को सॉल्व करवाया जाएगा टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। ये बैच 1 सितंबर को स्टार्ट हो रहा है और इसमें करंट अफेयर्स के जो एमसीक्यूज हैं वो मेरे द्वारा करवाए जाएंगे। 3 फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनको अवेल कीजिए। अनलॉक कोड कहीं पर भी मांगा जाए, just use this code. Combat होता है हर संडे को, इसमें हिस्सा लेकर आप ये सभी सब्सक्रिप्शन फ्री में अवेल कर सकते हैं। Thank you very much for watching this, have a great day.